Hello friends, garden specialist Hindi channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको Mussanda plant के बारे में बताने वाली हूँ। बहुत ही खूबसूरत इसके फूल होते हैं, गर्मी का प्लांट है। वैसे तो यह प्लांट बारह महीने पेरिनियल प्लांट है, हमेशा ही आपके गार्डन में चलता रहेगा, पर फ्लावरिंग सीज़न इसका गर्मी होता है। यह फरवरी फरवरी से लेकर अक्टूबर तक फ्लावरिंग करता है, मतलब सिर्फ सर्दी में इसमें फूल आने बंद होते हैं, इसका डॉर्मेंट पीरियड होता है। वैसे हमेशा इस पर फ्लावरिंग होती रहती है और ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है, बहुत मतलब क्लस्टर्स में, गुच्छे में फ्लावर आते हैं। और असल में तो ये ब्रैक्ट्स होते हैं, फ्लावर तो इसका बहुत छोटा सा येलो सा फ्लावर होता है और ब्रैक्ट्स होते हैं, ये ब्रैक्ट्स गुच्छों में होते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं और बहुत ज़्यादा दिन तक प्लांट पर ये फ्लावर रहते हैं। और इतना जब पहले वाले ख़राब होते हैं तो इतना और गुच्छा तैयार हो जाता है, तो ये आपका फ्लावर से भरा रहता है प्लांट। हैवी फीडर होते हैं, इसमें जितना आप खाद देते जाएंगे, हर पंद्रह बीस दिन में इसमें फर्टिलाइज़र डालते रहिए तो यह फूलों से भरा रहेगा। पानी भी इस प्लांट को पसंद है तो पानी भी इसको आप बराबर सुबह शाम गर्मी के दिनों में देते रहें। सर्दी में थोड़ा कम पानी होता देना पड़ता है क्योंकि यह डॉर्मेंसी में चला जाता है, पर गर्मी में आपको इसको सुबह शाम पानी दीजिए। यह प्लांट हैवी फीडर होता है। मल्टीप्लाई करना, इसको प्रोपेगेट करना, एक प्लांट से दूसरा प्लांट बनाना बहुत ही आसान है। फरवरी मार्च के महीने में आप इसकी कटिंग लगा दीजिए या रेनिंग सीज़न में कटिंग लगा दीजिए, तो ये बहुत आसानी से नया पौधा आपका तैयार हो जाएगा। और यह परमानेंट प्लांट है, सालों साल चलता है, बस इसका थोड़ा सा हमें केयर करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा केयर यह नहीं मांगता। बराबर इसको फर्टिलाइज़र दीजिए, पानी दीजिए। और धूप का पौधा है, पर मई जून में इसको शेड के नीचे, जैसे मैंने अब मई का एंड है तो मैंने शेड के नीचे इसको रखा हुआ है। और देखिए कितने अच्छे इसके पत्ते भी बहुत खूबसूरत होते हैं, बहुत सुंदर इसके फूल होते हैं और हमेशा ये फूलों के गुच्छों से लदा रहता है और बहुत जल्दी ग्रोथ भी दिखाता है यह प्लांट। तो आप इसको बड़े ही गमले में लगाएं ताकि यह बहुत अच्छी ग्रोथ करे और बहुत अच्छा ये बुशी प्लांट बन जाता है। अभी तो मेरा प्लांट छोटा है, पर यह एक साल में ही बहुत बड़ा हो जाता है। मैंने इसको कटिंग से लगाया था और देखिए थोड़ी मोटी कटिंग भी चल जाती है और पतली भी चल जाती है, दोनों कटिंग आप इसकी लगा सकते हैं, दोनों से यह तैयार हो जाता है। इसके पत्ते भी बहुत सुंदर लाइनिंग वाले खूबसूरत पत्ते होते हैं। इस पर थोड़ा पेस्ट अटैक हो, होने का डर रहता है, तो बराबर आप पेस्टिसाइड छिड़कते रहिए हर पंद्रह बीस दिन में, नहीं तो इसके पत्ते कीड़े काटने लगते हैं, काट जाते हैं, मतलब उसको खाने लगते हैं। तो इससे क्या है, पत्तों की खूबसूरती कम हो जाती है, शायद इसके पत्ते टेस्टी होते हैं, इसीलिए कीड़े इसको पत्तों को खाना पसंद करते हैं। तो बराबर आप पेस्टिसाइड छिड़कते रहिए इसको हर पंद्रह बीस दिन में तो यह आपका प्लांट हेल्दी बना रहेगा। हैवी फीडर्स हैं, अच्छी ग्रोथ हो जाती है, अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो यह प्लांट आपको हमेशा बढ़ता हुआ बहुत जल्दी दिखेगा, बड़े गमले में लगाएँ और इसकी मिट्टी में वैसे ही आप हैवी फीडर्स हैं तो मिट्टी में खाद थोड़ी फोर्टी परसेंट आप इसको खाद दे सकते हैं। और देखिए कितनी हैवी इसकी फ्लावरिंग होती है। कलर्स तो काफ़ी होते हैं इसमें, वाइट, रेड, ये देखिए पीच कलर है, पिंक कलर है और ये थोड़ा मल्टी सा शेड होता है, डबल शेड के फ्लावर्स होते हैं। वाइट कलर मेरा आ, मैंने किसी को गिफ्ट कर दिया था तो अब मेरे पास ये दो कलर्स रह गए हैं। ये पीच कलर है, ये बहुत सुंदर कलर है और दूसरा थोड़ा पिंकिश शेड में है। दोनों ही कलर्स बहुत सुंदर हैं और ये प्लांट ही बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। पत्ते भी बहुत हरे भरे सुंदर होते हैं और फूल भी बहुत दिनों तक इस पर लगे रहते हैं और गुच्छों में आते हैं। तो यह प्लांट लगा, लगाना चाहिए सबको, क्योंकि यह बहुत ही शोभा वाला पौधा होता है और बहुत जल्दी ग्रोथ भी करता है और बहुत सुंदर भी लगता है और बहुत ज़्यादा केयर नहीं चाहिए। बस जब देखें पंद्रह दिन बाद इसमें एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट डाल दें। थोड़ा इसको एसिडिक सॉइल पसंद है तो आप इसमें कंपोस्ट टी डाल सकते हैं और जो चाय पत्ती होती है उसको धोकर सुखाकर या अच्छे से धोकर डाल सकते हैं। और इसको, इसमें एसिडिक आप जैसे गोबर की खाद थोड़ी एसिडिक होती है वो डाल दीजिए। थोड़ा इसको एसिडिक सॉइल पसंद है तो आप इसमें चाय पत्ती डालते रहें धोकर, ताकि उसमें चीनी वगैरह निकल जाए जो चाय में होती है वो धोकर आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये आपका प्लांट बहुत अच्छा फूल देगा, बहुत सुंदर पत्ते होते हैं इसके, बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाएगा। सर्दी में थोड़ा सा ये डॉर्मेंट हो जाता है, थोड़ा सा इसको रेस्ट चाहिए होता है, तब इसको पानी भी कम देना होता है, तब इसको आराम करने दीजिए पौधे को, क्योंकि गर्मी में फिर इसने खूब ज़ोरदार फ्लावरिंग करनी होती है। तो सर्दी में ये रेस्ट माँगता है और बरसातों में भी ये बहुत ढेरों फूल देता है और बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाता है। फरवरी मार्च में आप इसके कटिंग लगा सकते हैं और आप रेनी सीज़न में भी इसकी कटिंग लगा सकते हैं। तो ये बहुत आसानी से आप नया पौधा बनाइए, अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट कीजिए और आपके बगीचे में ये हमेशा रहेगा। इसको आप तैयार करते रहें कटिंग से। बहुत आसानी से अलमेंडा की तरह यह मुसेंडा भी बहुत जल्दी कटिंग से तैयार होता है। बहुत खूबसूरत पौधा है।